हेलो फ्रेंड्स मैं हुई यश्य श्री भावे और आपने अगर हमारे इस यश्य ट्राइब के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजी दोस्तों पिछले बार हमने टॉपिक देखा था कि वर्ड्स का कितना इंपॉर्टन्स है अपने गाने में अगर पर्टिकिलर वर्ड उस तरह से अगर हमने प्रेजिंट नहीं किया प्रणॉंस नहीं किया तो क्या होगा तो आज का हमारा टॉपिक है कि एक्स्प्रिशन्स किसी भी होई भी सौंग में हमारे एक्स्प्रिशन्स अगर हंड्रेट परसेंट नहीं हुए हम लोग अगर वो गाना हंड्रेट परसेंट एक्स्प्रिशन्स के साथ नहीं गा पाए तो बोलते हैं ना हम बहुत बाग होत आपको पुलके थोड़ा सा बताना चाहोंगे कि एक्सप्रिशन्स क्या है अगर आपने हमारा पहला इसके पहले वाला वीडियो अगर देखा नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी है तो आप इसे जरूर देख सेते हैं चलिए आज के टोपिक पर आते हैं कि एक्सप्रिशन्स क्या होते हैं हर एक सौंग में एक्सप्रिशन्स का भी बहुत बड़ा महत्म होता है कोई भी सौंग चाहे हो किसी भी मूर का सौंग हो हैपी सौंग हो साड़ सौंग हो या तो फिल इक तर पैपी नंबर हो डांस नंबर हो मस्तिवरा सौंग हो किसी भी ये टाइप का अगर हम लिये तो पड़े के साथ साथ व्यूजिड की साथ साथ एक्सक्रेशन्स इस इंपोर्टत पैप्टि तो हमारा सौंच होना है और अगर निकी हम इच्छा रखते हैं तो अगर थोड़ा थोड़ा द्छा दियान देंगी तो वो यह जो लोग को पसंद आएगा यह जो लोग आसकता है तो हम टॉपिक पे हैं हमारी आपिक पे है कि एक स्परिश्राइब आपको एक इसांपल गता रही हूँ एक सौंग ले ली हूँ में जरा सा जुमलो में यह सौंग डीडी एल जी का है और लीजेंड आशा जी ने कमाल का गया है तो अगर विडाउट इक्सपरिशन हम यह सौंग को गाए जैसे आपको एक्सांपल बताती हूँ जरा से जुमलो में रनारे नारे ना जरा सा घूमलो में रनारे नारे ना तो यह थोड़ा हो जाएगा अगर हम इसे ठोड़े से हमारे एक्सपरिशन सब्सक्राइड करते हैं सुनी आशा जी ने इस काने को लिए जरा सा एक जो वर्ड है उसमें कितने जान डालजी और कितना ओसम लिगाया है यह तो जबी जानते हैं उनने लेको कैसे कमाल किया वो एक वर्ड में जरा से जुमल जरूर इस पर थुड़ा वर्काउट कीजिए अगर आपको लगता है कि यह एक्टम अच्छा लग रहा है तो आप जरूर इस एक्सप्रिशन को अपने सिंगिंग में लाने की कोशिश कीजिए जरूर अच्छा एक अमेजिंग एक्सपिरियंस होता है हर एक सौंग में जब ए जरूर इस सौंग को लेकर तो वो जो एक महौल होता है वो बहुत ही ऊसम अच्छा है मैं और एक सौंग आपसे डिस्कॉस करना चाहूंगी जो है फिल्म रामतरी गंगा मेईस है उसने पहाडो का दोस्तों जिन लोगों को मालूम है उनको तो मालूम है लेकिन जिन लोगों अच्छा नहीं मालूम यह बात पर उन से शेयर करें हूँ कि घुस्ते पहाडो का यह सौंग बेस्ट आप पहाडी रांग यह पहाडी रांग पे पेस्ट है यह सौंग और इस गाने में तो कमाल ही कमाल है लताजी का सुरिश मरकर जी और लताजी का बहतरीन डूएट बोल स संगीत और क्या कहने राज कपुर्ची की मूबी थी और इसका जो शुटिंग हुआ है वो इतनी सुंदरवादियों में इसको फिल्माया गया है अगर आप हाँ अभी में पॉइंट पे आ रही हूँ एक्स्प्रिशन सब ले देखे कि किसी भी सौं में एक्स्प्रिशन हमक हमको अगर किसी भी सौंग के सिचिएशन ही नहीं मालू कि इस सौंग किस हीरो और हीरो इन पर फिल्माया गया है या उस सौंग की सिचिएशन क्या थी यारे वो स्काइड मूर में था तो कैसे गाया है यारे कैसे पिक्चराइज किया है एपी मूर का है तो कैसे डांस करते अगर यह बात हम जान ले और वो उसको हम देखे तो इट विल बेनिफिशियल डेफिनिटली इस वर तो जैसे उसके पहाडों के बारे में मैं बात करें थी उसके पहाडों का यह बहुती सुन्दा तरीके से इसको शुटिंग किया गया है और जब जब यह गाना हम लोग गात तो मैं यह 100% बोल सकती हूँ कि आपके गाने में उसके फिलिंग्स जरूर अपने आप आएंगे क्योंकि आपके माइंड में भी वो चल रहा है कि वो गाना हाँ वो ऐसे इसे शूट हुआ था वो एक एक वर्ड वो एक एक हीरो हिरों के एक्सप्रिशन कैसे कैसे उनके एक् थोड़ा गुंगोला इसलिए चाहूंगी ताकि लिंक में सके कि यह कौन सा आना है जिनको नहीं मादभूल के लिए हाँ हां हाँ हां हाँ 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 ह। तो जुझे लिए पहाँ हाँ है क्या के हे ना है के बारो मही में यहां मौसल जाडो मुकार यह सौंग इस सौंग के बारें दर में आपसे बात करे थी तो यह गाना जितना सुंदर हमको सुनने में रखता है ना तो एक छोटी से टिप बोलना चाहूंगी कि आप अगर इस गाने का वीडियो देखें तो आपको महत मजा आएगा इतना सुंदर इसका वीडियो है और बहुत सुंदर वीडियो है यह एक सौं की पर्टिकुलर सौंग के बारे में इस बात कर से एक बात शेयर करना चाहूंगी कि खाली उसके पहाडों का कही भीशय नहीं है मैं आपको यह बात पूलना शाहूंगी कि आप जो कोई भी गाना हो गाते हों तो उसके अगर 100% आपको एक्स्प्रेशन चाहिए या 100% वो गाना दिल को चूना चाहिए किसी के भी तो आप डेफिनिटी उसका ओडियो तो सुने ही सुने पचास सौ बात दोसुबात जितने देखा तो डेफिनिटली आपका सौंग 100% फुल सौंग होके और लोगों को फुल सौंग वो एक्स्प्रेशन के साथ आएगा और लोग उसे जरूर अप्रिशेट कर सकते हैं तो यह था हमारा आज का टोपिक एक्स्प्रेशन क्या है सी इन में यह आज हमने देखा अगले टोपिक पे हम जरूर मिलेंगे तब तक आप अपनी पैमिली का और अपना जरूर ग्राल रखिये थाइक्यू सो मच